नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, हरे कृष्णा, chiko's recipes में आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करूंगी नवरात्रि के छठे दिन की किस माँ की पूजा की जाती है, इस दिन माँ को क्या भोग लगाया जाता है और माँ की उत्पत्ति कैसे हुई।
सब्सक्राइब करें chiko's recipes को और बेल आइकन को टैप करें मेरी हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो नवरात्रि के छठे दिन देवी के कात्यायनी स्वरूप की पूजा की जाती है। इनकी उत्पत्ति या प्राकट्य के बारे में वामन और स्कंद पुराण में अलग-अलग बातें बताई गई है। माँ कात्यायनी देवी दुर्गा का ही रूप है और ये माँ का छठा रूप है। स्कंद पुराण में कहा गया है कि देवी के कात्यायनी रूप की उत्पत्ति परमेश्वर के नैसर्गिक क्रोध से हुई थी। वहीं वामन पुराण के अनुसार सभी देवताओं ने अपनी ऊर्जा को बाहर निकालकर कात्यायन ऋषि के आश्रम में इकट्ठा किया और कात्यायन ऋषि ने उस शक्ति पुंज को एक देवी का रूप दिया जो पार्वती द्वारा दिए गए शेर पर विराजमान थी। फिर एक कथा ये भी आती है कि कत नामक एक प्रसिद्ध महर्षि थे, उनके पुत्र ऋषि कात्य हुए। इन्हीं कात्य के गोत्र में विश्व प्रसिद्ध महर्षि कात्यायन उत्पन्न हुए थे। इन्होंने माँ पराम्बा की उपासना करते हुए कई वर्षों तक कठिन तपस्या की। उनकी इच्छा थी कि माँ भगवती उनके घर में पुत्री के रूप में जन्म ले। माँ भगवती ने उनकी यह प्रार्थना स्वीकार कर ली। कुछ समय पश्चात जब दानव महिषासुर का अत्याचार धरती पर बढ़ गया, तब भगवान ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों ने अपने अपने तेज का अंश देकर महिषासुर के विनाश के लिए एक देवी को उत्पन्न किया। महर्षि कात्यायन ने सर्वप्रथम इनकी पूजा की, इसी कारण से यह कात्यायनी कहलाई। माँ कात्यायनी शेर पर सवार रहती है, उनकी चार भुजाएं हैं। वह अपने बाएं हाथ में कमल का पुष्प और दूसरे बाएं हाथ में तलवार धारण करती है। वहीं एक दाएं हाथ में अभय मुद्रा और दूसरे दाएं हाथ में वरद मुद्रा धारण करती है। माँ कात्यायनी की पूजा करने से पहले माँ का मंत्र और माँ की प्रार्थना जरूर करनी चाहिए। जो माँ का मंत्र है ओम देवी कात्यायनी नमः, और माँ की प्रार्थना है चंद्रहासोज्ज्वलकरा शार्दुल वर वाहना कात्यायनी शुभम दद्याद देवी दानव घातिनी। माँ दुर्गा के कात्यायनी स्वरूप की आराधना बड़ी विधि विधान से करने की परंपरा है। माँ कात्यायनी की पूजा करने से व्यक्ति सफलता और सिद्धि प्राप्त करता है। माँ कात्यायनी को लाल रंग का पुष्प बहुत प्रिय है, तो माँ को लाल गुलाब का फूल अर्पित करना चाहिए। देवी कात्यायनी को अक्षत, सिंदूर, शहद, धूप, गंध आदि चढ़ाएं। फिर देवी कात्यायनी को शहद का भोग लगाएं, इससे आकर्षण शक्ति बढ़ती है। पूजा के दौरान दुर्गा चालीसा का पाठ करें और माँ दुर्गा की आरती भी जरूर करें और माँ कात्यायनी को लौकी का भोग जरूर लगाएं, यानी कि लौकी की कोई सब्जी बनाकर या लौकी का हलवा बनाकर माँ को भोग जरूर लगाएं। माता का संबंध कृष्ण और उनकी गोपिकाओं से रहा है और ये ब्रज मंडल की अधिष्ठात्री देवी है। जिन कन्याओं के विवाह में अगर देरी हो रही होती है तो उन कन्याओं को माँ कात्यायनी के स्वरूप की शाम के समय यानी कि गोधूली वेला के समय पीले वस्त्र धारण करके पूजा करनी चाहिए। इनको पीले फूल और पीला नैवेद्य अर्पित करना चाहिए। तो ये था माँ कात्यायनी के छठे स्वरूप का महत्व। माँ कात्यायनी की पूजा कैसे करें, कौन सा श्लोक पढ़ें और माँ की उत्पत्ति कैसे हुई। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हमेशा की तरह आप अपने सुझाव देते रहें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। धन्यवाद। हरे कृष्णा।